लां इसादिधू अैहाज्व तो यह वीडियो मेरे सारे दोस्तों भाई यह बहन भया दिदी 9 जितने भी हैं सबके लिए है जिनको भी एक्जाम से डर लगता है बहुत कम ही ऐसे लोग हैं जिनको गये एक्जाम बिल्कुल भी डर नहीं लगता और मैं उस लिस्ट में बिलकुल भी नहीं हूँ और अगर आप भी उस लिस्ट में नहीं हो तो ये वीडियो आपको जरूर पुरा देखना चाहिए पिछली बार मैंने कुछ टाइम सेविंग टिप्स बताये थी आप चाहो तो जाके देख सकते हो तो चलिए बिना देर किये आज का वीडियो स्टार्ट करते है बृत इतना मत डरो थोड़ा सास लो हवा आने दो मतलब सास तो आप ले ही रहे हो वरना जिन्दा कैसे होते मतलब जब भी आपको बहुत घबरहाट हो एक लंबी सास लो और रिलेक्स करो ट्रस्ट मी आपको बिटर फिल होगा टेक चिल पिल वैसे आपको इसके लिए कोई दवाई लेनी की ज़रूरत नहीं है आप बस अपने दिमाग को ठंडा करो और ये काम पानी बहुत अच्छी तरह से कर लेती है पानी पियो और तुरंत आपके अंदर एक फ्रेशनस आजाएगी और दिमाग शान्त हो जाएगा अगर एक्जाम हॉल में आपके हार्ट बीट बहुत फास्ट हो रहे है तो एक्जाम से पहले अकेले चुपचाप ना बैटके आप अपने फ्रेशनस से थोड़ा बात कीजिए और आप कमफर्टेवल फील करोगे और हार्ट बीट भी नॉर्मल हो जाएगी प्रिप्यार फॉर दा एक्जाम अगर इन सब के बात भी आपको एक्जाम देने से ड़ लग रहा है तो ये वाली पॉइंट मस्ट है आप देखो डड़ क्यों लगता है ये सोचके कि कही कम मांक्स ना आ जाए और कम मांक्स कब आएंगे जब आपकी प्रिपरेशन अच्छी नहीं होगी तो इसलिए आपको एक्जाम के लिए अच्छे से प्रिपेर होना है वो भी एक दिन के तयारी से नहीं बहुत पहले से करना है क्योंकि प्रिपरेशन अच्छी होगी तो आप एक्जाम हौल में कॉन्फिडेंटली चापाओगे इजी कोस्चन्स फर्स्ट अगर पहले ही आप डिफिकल कोस्चन्स देखके घबरा जाओगे तो ठीक से एक्जाम नहीं दे पाओगे तो जो आसान वाले कोस्चन्स है उनके अंसर्स पहले दे दो और आप जितने सही करते चाओगे आपकी कॉन्फिडेंस बढ़ती जाएगी तो दस्तो मैंने आपको बहुत ही आसान सी ट्रिक्स बताये है जिनसे आपकी एक्जाम फोबिया दूर हो जाएगी एक्जाम से लगे डर अब मत लेना टेंशन तू इन ट्रिक्स को फॉलो करो और डर को करो उरंचू वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर एक लाइक, कमेंट, शेर और सब्सक्राइब कर देना फिर मिलेंगे नेक्स टूस्डे और साटरदे को गुद्बाइ और गेट रीड और एक्जाम फोबिया